Hello everyone, good morning. क्या सिर्फ दो महीने की स्टडी करके net jrf को quallifie किया जा सकता है? बहुत सारे लोगों के माइंड में ये सवाल आता होगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी-अभी फॉर्म फिल किया है और उन्होंने अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करी है। एंड काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने पहले तो स्टार्ट कर दी थी बट अभी कुछ कारण से, अ, उनकी जो प्रिपरेशन है वो बीच में रुक गई, वो फिर से स्टार्ट करना चाहते हैं। तो हमारे माइंड में पहला क्वेश्चन यही आता है कि अगर हम सिर्फ दो महीने स्टडी करें तो क्या हम अपना jrf ले सकते हैं, क्या हम jrf को quallifie कर सकते हैं? तो आंसर है हाँ। कैसे कर सकते हैं ये चीज़ आज मैं आपको इस video में बताने वाली हूँ। तो video को पूरा देखिए एंड जो भी चीज़ें मैं बताने वाली हूँ उन चीज़ों को अप्लाई कीजिए। मेरा पूरा भरोसा है कि आप लोग अपना गोल ज़रूर अचीव कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. तो आज की video में आपको बताऊंगी मैं सिर्फ पांच चीज़ें, वो पांच चीज़ें अगर आपने अप्लाई करी तो फिर आपको आपका jrf लेने से कोई नहीं रोक सकता। तो पहली चीज़ आपके पास क्या होना चाहिए, तो सबसे पहली चीज़ है कि आपके पास एक कोई पर्सनल वेल एक्सपीरियंस्ड गाइड या फिर मेंटर होना चाहिए। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आपको उतने चीज़ें नहीं पता होती हैं कि क्या-क्या चीज़ें आ सकती हैं, एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा है, क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आपकी प्रिपरेशन कैसी जा रही है। तो इन सारी चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि आपके पास एक कोई गाइड हो, एक कोई मेंटर हो। वो आपका कोई सीनियर हो सकता है, वो आपके कोई टीचर हो सकते हैं, या फिर आपके फैमिली मेम्बर में से भी कोई हो सकता है। मतलब कोई भी पर्सन ऐसा जो कि आपको ठीक तरीके से गाइड कर सके, आपको ठीक तरीके से बता सके कि आपकी प्रिपरेशन की जो डायरेक्शन है वो सही जा रही है या नहीं जा रही है। तो मैं तो बहुत लकी थी, मुझे मेरे सीनियर के रूप में एक बहुत ही अच्छे गाइड मिले थे, मुझे एक टीचर भी बहुत अच्छे मिले थे। बट अगर आपके पास ऐसा कोई गाइड, ऐसा कोई टीचर, ऐसा कोई मेंटर नहीं है तो don't worry, मैं हूँ, मैं आपको बिल्कुल सही डायरेक्शन में गाइड करूँगी। आप मुझसे कभी भी किसी भी टाइम कोई भी क्वेरीज पूछ सकते हो, आप मुझे मेल कर सकते हो, मुझसे इंस्टाग्राम पे कोई भी क्वेरीज पूछ सकते हो प्रिपरेशन से रिलेटेड, एंड टेलीग्राम पे जो ग्रुप है वहाँ पे भी मेरे बच्चे मुझसे ऐसे ही क्वेश्चंस पूछते रहते हैं एंड मैं उनको बताती रहती हूँ कि उनकी प्रिपरेशन का लेवल क्या है और उनको आगे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ तो आपके पास ये होना चाहिए, कोई गाइड एंड कोई मेंटर होना चाहिए जो कि आपको पर्सनली गाइड कर सके, क्योंकि हर एक इंसान की कमियां, हर एक इंसान की खूबियां अलग-अलग होती हैं। तो जो आपकी कमियों को, आपकी खूबियों को समझते हुए आपको गाइड करे, वही आपके लिए सबसे बेस्ट होता है। नेक्स्ट चीज़ आपके पास जो होनी चाहिए वो ये है कि आपके पास एक फ़ोन या फिर एक लैपटॉप, जाहिर सी बात है सबके पास होगा। तो उससे क्या करना है आपको, जो मैंने भी किया था कि मैंने क्या किया था कि मैंने पेपर वन की बुक नहीं पढ़ी थी। ऑनेस्टली बताऊं, मैंने पेपर वन की बुक नहीं पढ़ी थी। क्यों नहीं पढ़ी थी? उसका रीज़न ये था कि मुझे लगता था कि इतना बड़ा सिलेबस पेपर टू का है। अब मुझे ये लगता था कि अगर मैंने पेपर वन की भी बुक ले ली तो मेरे माइंड में वो सब हौस-पौस हो जाएगा, सब एकदम गड़बड़ हो जाएगी चीज़ें। तो इसलिए मैंने क्या किया था कि पेपर वन को मैंने ऑनलाइन प्रिपेयर किया था। ऑनलाइन बहुत सारे ऐसे एजुकेटर हैं जो कि पेपर वन को बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। आपको मैंने बताया भी है, पहले भी बताया है कुछ एजुकेटर्स के बारे में जो कि पर्सनली मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं एंड अपने बच्चों को बहुत अच्छे से गाइड कर रहे हैं। तो आप पेपर वन के ऑनलाइन प्रिपरेशन करिए, ये ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आपने बुक ले ली है तो कोई बात नहीं, आपने पढ़ रखी होगी उसको, लेकिन अगर अभी तक आपने बुक नहीं पढ़ी है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप बुक मत लीजिए। अगर अभी आप स्टार्ट कर रहे हो तो पेपर वन को आप ऑनलाइन प्रिपेयर करो, क्योंकि बहुत सारे टीचर हैं जो बहुत अच्छा अच्छा कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपका टाइम भी सेव हो जाएगा, प्लस आपको एक जो एक्स्ट्रा लेवल की जो गाइडेंस होती है वो भी मिल जाएगी। तो इससे आपके दो फ़ायदे होंगे। तो पेपर वन को आप ऑनलाइन प्रिपेयर करिए जैसे कि मैंने किया था। नेक्स्ट चीज़ आपको क्या करनी है, मैंने किया था कि मैंने पेपर टू का जो कंटेंट था उसकी बहुत ज़्यादा बुक्स नहीं ली थी। इसके दो रीजंस थे। पहला तो ये था कि बुक्स के जो बंडल्स बहुत सारे हो जाते हैं, जब बहुत सारी बुक्स हो जाती हैं तो मुझे ना बहुत ज़्यादा बोरिंग सा, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज खुद को फील करने लगती हूँ कि कैसे मैं इन चीज़ों को पढ़ पाऊँगी। तो इससे क्या होता है कि फिर आपका माइंड पहले ही प्रेशर में आ जाता है। तो करना क्या है आपको, पेपर टू के लिए आपको ऑनलाइन कंटेंट कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, गूगल से कर सकते हो। कोई भी टॉपिक आपको नहीं समझ आ रहा है, आप गूगल पे सर्च करो, आपको उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें आपके अकॉर्डिंग हैं उनको पढ़ो और उनको नोट कर लो। तो एक तो गूगल हो गया, दूसरा यूट्यूब आपका एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर भी बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट आपको मिल जाएगा, तो यहाँ से भी आप कंटेंट ले सकते हो। थर्ड चीज़ आपको करनी है इग्नू कंटेंट। इग्नू कंटेंट जो होता है आपका पीडीएफ फॉर्म में, उसको मैंने अपने लैपटॉप में सेव कर रखा था, तो उसको मैंने पढ़ा हुआ था। तो इससे आपकी मनी भी बच जाएगी क्योंकि आपको बुक नहीं लेनी पड़ेगी, प्लस आपका जो एक प्रेशर होता है कि इतनी सारी बुक्स हैं इनको एक साथ में पढ़ना है, वो भी आपका एक प्रेशर भी नहीं आएगा। तो पेपर टू के लिए आप ऑनलाइन कंटेंट पढ़ो, वो टाइम सेविंग भी होता है प्लस मनी सेविंग भी होता है। नेक्स्ट चीज़ आपको क्या करनी है, तो आपको चूँकि पता है कि अब दो ही मंथ बचे हैं, बहुत सारा टाइम नहीं है आपके पास, तो ये जो बंडल्स आप देख रहे हो बुक्स के, ये नहीं करने हैं। इसके बजाय आपको क्या करना है, सेलेक्टिव अप्रोच अपनाना है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कह रही हूँ कि बुक ही ना पढ़ो, मैंने भी बुक्स पढ़ी थी बट तीन या चार बुक्स ही पढ़ पाई थी मैं, क्योंकि अगर आपके पास कम टाइम है तो जाहिर सी बात है कि आपको कम टाइम मिल रहा है तो कम स्टडी कर पाओगे। तो बेटर ये है ना कि आप जो इम्पोर्टेंट है वो चीज़ पढ़ लो। तो मैंने क्या किया था कि मैंने वो जो ग्रीन वाली बुक मैंने आपको पहले भी बताई है तो वो मैंने पढ़ी हुई थी, प्लस एक जो मेरा ग्रेजुएशन वगैरह का वो मेरा पहले से ही पढ़ा हुआ था। तो मैंने सेलेक्टिवली कुछ बुक्स पढ़ी थी जो मेरे सर ने और जो मेरे जो सीनियर थे उन लोग ने बताई थी, तो उनको मैंने पढ़ा था और उसी से मेरा ज़्यादातर कंटेंट सारा का सारा तैयार हो गया था, जितना भी एग्ज़ाम में आता है वो लगभग लगभग तैयार हो गया था। नेक्स्ट चीज़ मैंने क्या करी थी कि आ, बुक्स के बजाय मैंने सॉल्व करना शुरू कर दिया था क्वेश्चन पेपर। ऑनलाइन ही मैंने सॉल्व करना शुरू कर दिया था क्वेश्चन पेपर। उससे आपका रिवीजन हो जाता है, प्लस आपको पता चल जाता है कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो कैसा आ रहा है एंड आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पे जा रही है। तो ये तो मस्ट है कि आप सॉल्व पेपर करना शुरू कर दो। अच्छा, सॉल्व पेपर तो आपने करना शुरू कर दिया, लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट जो मुझे बहुत ज़्यादा जिससे बेनिफिट मिला था वो था मेरा ग्रुप डिस्कशन। अब ग्रुप डिस्कशन आप देख सकते हो कि अगर आपके पास कोई पाँच छः लोग हैं आपके साथ के, उनका आप पर्सनल ग्रुप बना सकते हो, या तो फिर आप एक मतलब अच्छा सा अगर ग्रुप हो तो उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकते हैं। एक तो आपकी प्रिपरेशन कैसी है वो हो जाएगा कि मतलब किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा, अगर आप बता पा रहे हो तो आपको पता चलेगा कि हाँ आपको ये चीज़ें आती हैं, ये चीज़ें नहीं आती हैं। प्लस आपका रिवीजन भी होता जाएगा। आप किसी से कोई क्वेश्चन कर रहे हो और किसी को कोई टॉपिक समझा रहे हो तो उससे आपका भी रिवीजन हो जाएगा, तो सामने वाले का भी रिवीजन हो रहा है, आपका भी रिवीजन हो रहा है, तो इससे दोनों को बेनिफिट होता है। तो मुझे ग्रुप डिस्कशन से बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ था। कुछ लोग को होता है कि वो अकेले ज़्यादा बेटर पढ़ पाते हैं, तो अगर आप उस टाइप के हो तो फिर आप ग्रुप डिस्कशन को स्किप कर सकते हो। तो ये कुछ टिप्स थी जो कि आपको फॉलो करनी है टू मंथ में। इसके अलावा आपको क्या करना है, इसके अलावा आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन सिर्फ करने नहीं हैं, इनके शॉर्ट नोट्स बनाते जाओ। यहाँ से जो भी टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं जो आपको नहीं आते हैं, उन टॉपिक्स को सर्च करो, गूगल करो या फिर अपने टीचर से पूछो, उनके शॉर्ट नोट्स बनाते जाओ। वो नोट्स आप बिल्कुल जब लास्ट का मंथ बचेगा उस टाइम पे उनको रिवाइज़ कर लेना। अच्छा, एक चीज़ और, ये जो ग्रुप स्टडी की मैंने आपको एडवाइस दी है, ये कितने टाइम तक आपको करना है, तो ये आपको करना है वन मंथ। सिर्फ अभी का जो मंथ है इसमें आपको करना है, लास्ट के मंथ में आपको ग्रुप स्टडी नहीं करनी है, क्योंकि लास्ट मंथ में ऐसी ऐसी चीज़ें होने लगती हैं, आपका माइंड एकदम डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। तो आपको अभी तो करना है, लास्ट मंथ में ग्रुप स्टडी को बिल्कुल स्किप कर देना है। तो अभी स्टार्ट करिए और उसके बाद आप जब एक मंथ बचेगा तो इस चीज़ को स्टॉप कर दीजिए। तो ये कुछ चीज़ें थी, आई होप आपको इससे कुछ बेनिफिट मिलेगा एंड आप अपने जो jrf है उसको कम टाइम में और श्योरली अचीव कर पाएंगे। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए एंड अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।